Hello friends, welcome to SSC coaching centre. दोस्तों आज आपका ग्रुप डी का क्लास नंबर नाइन है और मैं दोस्तों आपको बता रहा पाइप और टंकी का वीडियो बना रहा हूं। तो पाइप और टंकी का दोस्तों आपका ये दूसरा वीडियो है, ठीक है। ग्रुप डी का पार्ट नंबर नाइन है और पाइप और टेस्ट सिस्टम का ये दोस्तों आपका दूसरा पार्ट है। क्लियर दोस्तों? तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, तीन नल ए बी और सी एक साथ मिलकर किसी खाली टंकी को 10 मिनट में भर सकते हैं, ठीक है। ए बी सी, तो यहाँ पर A plus B plus C, ये तीन नल मिलकर एक खाली टंकी को दोस्तों 10 मिनट में भर सकते हैं। ए अकेला 30 मिनट में, अगर मैं ए की बात करूं तो ए अकेला दोस्तों से 30 मिनट में, और बी की बात करूं तो बी अकेला 40 मिनट में भर सकता है। बी अकेला दोस्तों 40 मिनट में भर सकता है। तो बताएं कितने समय में नल सी अकेला टंकी को भरेगा। क्या करना है दोस्तों, पता है आपको, सभी का एलसीएम ले लेना है। जब हम सभी का एलसीएम लेंगे कितना आएगा, 120 आएगा। 10 से काटो 120 को 12 बार कटेगा, 30 से काटेंगे 4 बार, 40 से काटेंगे 3 बार, ठीक है दोस्तों। अब देखिए यहाँ पर आपको पता चल गया कि ए एक मिनट में कितना भरता है, 4 लीटर, बी एक मिनट में कितना भरता है, 3 लीटर, ए बी सी तीनों मिलकर एक मिनट में कितने भरते हैं, 12 लीटर। अब देखिए ए का एक मिनट का 4 है, बी का एक मिनट का दोस्तों 3 है। अगर मैं ए और बी दोनों का मिला दूं तो कितना हो जाएगा, 7 हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए ए बी सी तीनों का दे रखा है, ए बी सी तीनों का दे रखा है, और ए और बी का कितना है दोस्तों, दोनों मिला के 7, ए और बी का दोनों मिला के 7 है। तो मैं ए बी सी में से ए बी का माइनस कर दूंगा, सिर्फ सी का बचेगा। तो तीनों का मिला के कितना है दोस्तों, 12 है। 12 में से मैं 7 को माइनस कर दूंगा, ठीक है, कितना बचेगा दोस्तों, 5 बचेगा। और ये किसका बचेगा, सी का बचेगा, ठीक है दोस्तों। सी का कितना है, 5 है। कह रहा है सी अकेला टंकी को कितने समय में भरेगा। टोटल टंकी कितनी है दोस्तों, टोटल टंकी की बात करें, टोटल टंकी है आपकी 120 की, ठीक है। जो हमारा एलसीएम होता है वही टोटल टंकी होता है। सी एक मिनट में कितना भरता है, 5 लीटर। जब एक मिनट में 5 भर रहा है तो 120 को कितने में भरेगा, 5 दूने का 10, 2 बचेगा 20, 5 चौके 20, 24 मिनट में भरेगा। बी ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक नल किसी टंकी को 40 मिनट में भरता है और एक अन्य नल भरी टंकी को 60 मिनट में खाली करता है। यदि दोनों नलों को खोल दिया जाता है तब खाली टंकी को भरने में कितना समय लगेगा। देखिए एक नल है, हम उसे ए मान लेते हैं, और ये कितने मिनट में भरता है, 40 मिनट में। दूसरा नल उसे बी मान लेते हैं, ये क्या करता है, दूसरा नल 60 मिनट में खाली करता है। ये दोस्तों खाली करने वाला है इसलिए इसे माइनस ले लेते हैं। दोनों का एलसीएम लेंगे, कितना आएगा, 120 आएगा।
चालीस से काटेंगे दोस्तों कितनी बार में, तीन बार में, साठ से काटेंगे दो बार में। अब ये दो निकल के आया, ये क्या है, खाली करने वाला है। बी का निकल के आया है खाली करने वाला। देखिए दोस्तों, ए आपका एक मिनट में तीन लीटर भरता है, बी एक मिनट में दो लीटर खाली कर देता है। दोनों नलों को एक साथ खोल दिया तो तीन लीटर ये भरेगा, साथ के साथ दो लीटर खाली हो जाएगा, तो कितना भरा जाएगा, एक मिनट में एक लीटर ही भरा जाएगा। टोटल टंकी है दोस्तों 120 की, एक मिनट में दोस्तों एक लीटर भरा जा रहा है तो 120 कितने में भरा जाएगा, 120 मिनट में। ठीक है, कितने भरा जाएगा 120 लीटर, 120 मिनट में भरा जाएगा। ऑप्शन में आप देखेंगे तो घंटे में आंसर दे रखा है, तो 120 का मतलब क्या है दोस्तों, दो घंटे होते हैं कि नहीं होते, तो इसका मतलब टंकी कितने समय में भरी जाएगी, दो घंटे में भरी जाएगी। पहला ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। क्लियर है। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो पंप किसी टंकी को आठ घंटे तथा दस घंटे में भरते हैं। दोस्तों दो पंप हैं तो पहला पंप ए ले लेते हैं, ये आठ घंटे में भरता है, दूसरा पंप बी ये दस घंटे में भरता है। यदि दोनों पंपों को एक ही समय पर चार घंटे के लिए खोल दिया जाए तो टैंक कितना भाग भर जाएगा, टैंक का कितना भाग भर जाएगा। वही तरीका दोस्तों, दोनों का आप एलसीएम ले लीजिए, आठ और दस का एलसीएम दोस्तों कितना आ जाएगा, चालीस आ जाएगा। आठ से काटो आठ पच्चीस चालीस, दस से काटो दस चौके चालीस। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर कह रहा है यदि दोनों पंपों को एक ही समय पर खोल दिया जाए, अब आपका जो ए है वो एक घंटे में पाँच लीटर भर रहा है, बी एक घंटे में चार लीटर भर रहा है, दोनों मिलकर एक घंटे में कितना भरेंगे दोस्तों, नौ लीटर भरेंगे। और दोनों को एक ही समय पर जब खोल दिया और चार घंटे के लिए खोला गया, जब ये एक घंटे में दोस्तों नौ भर रहे हैं तो चार घंटे के लिए खोला जाए तो चार घंटे में कितना भर देंगे, नौ चौके छत्तीस लीटर भर देंगे। टैंक कितना भाग भर जाएगा टैंक का, टोटल टंकी दोस्तों कितने की है, चालीस लीटर की है, चालीस में से कितना भाग भर जाएगा दोस्तों, छत्तीस लीटर भाग भर जाएगा। क्लियर है, तो इसे कटा लीजिए, चार से कटाएंगे, चार नेम छत्तीस, चार दाम चालीस। ठीक है दोस्तों, तो कितना भाग भर जाएगा, नौ बट्टे दस भाग भर जाएगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। अगर इस क्वेश्चन में कह देता आपसे कि कितना भाग खाली रह जाएगा, और दस में से नौ भाग भर गया तो खाली कितना रह गया, एक बट्टे दस भाग खाली रह जाएगा। अगर खाली की कह देता तो एक बट्टे दस भाग खाली रह जाएगा, लेकिन पूछ रहा है कितना भाग भर जाएगा तो नौ बट्टे दस भाग भर जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो पाइप किसी टंकी को तीन घंटे तथा पाँच घंटे में भर सकते हैं, पाइप सी दो घंटे में खाली कर सकता है। यदि तीनों पाइपों को खोल दिया जाता है तब कितने समय में टंकी भर जाएगी। देखिए दोस्तों तीन पाइप हैं, पहला पाइप ए है ये तीन घंटे में भरता है, दूसरा पाइप बी है दोस्तों, ये पाँच घंटे में भरता है। तीसरा पाइप सी है, ये दो घंटे में क्या करता है, खाली करने वाला है। खाली करने वाला है तो इसे माइनस ले लेते हैं। तीनों का क्या करेंगे आप, एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम कितना आ जाएगा, तीस। तीन से काटो दस बार में, पाँच से काटो दोस्तों छः बार में, और दो से काटेंगे तो कितनी बार में, पंद्रह बार में। पंद्रह बार में ये खाली करने वाला है, इसलिए माइनस ले लेंगे। अब क्या कह रहा है दोस्तों, तीनों पाइपों को खोल दिया जाता है। हमने क्या किया दोस्तों, तीनों पाइपों को खोल दिया। तीनों पाइपों को जब खोल दिया तब कितने समय में टंकी भरेगी दोस्तों, ए और बी दोस्तों ये क्या है, भरने वाले हैं। तो ये दोनों मिलकर एक घंटे में कितना भरेंगे, ए आपका एक घंटे में दस लीटर भरेगा, बी एक घंटे में छः लीटर भरेगा, दोनों मिलकर एक घंटे में कितना भरेंगे, सोलह लीटर भरेंगे। ठीक है, और नल सी है, ये क्या करेगा, सात के साथ में पंद्रह लीटर एक घंटे में खाली कर रहा है। तो ए और बी दोनों मिलकर सोलह लीटर भरेंगे और ये सात के साथ में पंद्रह लीटर खाली कर देगा, तो एक घंटे में कितना भरा जाएगा, सिर्फ एक लीटर ही तो भरा जाएगा। टोटल टंकी दोस्तों कितने की है, तीस लीटर की है। जब एक घंटे में एक लीटर भरा जा रहा है तो तीस लीटर कितने घंटे में भरा जाएगा, तीस घंटे में भरा जाएगा। पहला ऑप्शन हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो पाइप एक्स और वाई किसी टंकी को 24 मिनट और 32 मिनट में भर सकते हैं। दोस्तों दो पाइप हैं, पहला पाइप है एक्स, ये 24 मिनट में भर रहा है, दूसरा पाइप है वाई, ये दोस्तों आपका 32 मिनट में भर रहा है। ठीक है, यदि दोनों पाइपों को खोल दिया जाए तो बताएं वाई को कितने समय बाद बंद कर दिया जाए कि टंकी 18 मिनट में भर जाए। टंकी दोस्तों हमें कितने मिनट में भरनी है, 18 मिनट में भरनी है। तो जो पाइप आपका वाई है उसे कितने समय बाद हमें बंद करना है। सबसे पहले तो वही तरीका है, दोनों का आप एलसीएम ले लीजिए। जब दोनों का एलसीएम लेंगे कितना आएगा, 96 आ जाएगा। 24 से 96 को काटेंगे 4 बार में कटेगा और 32 से काटेंगे तो 3 बार में कटेगा। क्लियर दोस्तों, दोनों को हमने कटा लिया। अब यहाँ पर क्या कह रहा है, दोनों पाइपों को खोल दिया जाए तो बताएं बाई को कितने समय बाद बंद कर दिया जाए कि टंकी 18 मिनट में भर जाएगी। बाई को बंद करने की बात कह रहा है, कितने समय बाद बंद करना बाई को ये हमें बताना है, लेकिन हमें टंकी 18 मिनट में भरनी है। तो जो पाइप हमारा एक्स है वो 18 घंटे तक तो चालू रहेगा, 18 मिनट तक तो चालू रहेगा। जब ये एक मिनट में 4 लीटर भर रहा है तो ये 18 मिनट में कितना भर देगा, 18 चौक बहत्तर लीटर भर देगा। टंकी टोटल हमारी 96 लीटर की है, उसमें से 72 लीटर कितने भर दिया, एक्स ने भर दिया। जब 72 भर दिया तो बचा कितना, 24 बचा।
क्लियर है इतनी बात। अब इस 24 को कौन भरेगा? बाई भरेगा। तो बाई एक मिनट में कितना भर रहा है? 3 लीटर भर रहा है। तो इस 24 को कितने मिनट में भरेगा? 8 मिनट में भरेगा कि नहीं भरेगा? क्लियर है। तो आपसे कह रहा था वाई को कितने समय बाद बंद कर दिया जाए। हमें वाई को कितने समय बाद बंद करना है? 8 मिनट के बाद वाई को हमें बंद कर देना है, 8 मिनट के बाद। बी ऑप्शन हो जाएगा सही आंसर। हम क्या करेंगे, बाई को दोस्तों 8 मिनट के बाद बंद कर देंगे। बाई 8 मिनट में अपना 24 लीटर भर देगा और एक्स अपना 18 मिनट तक चलेगा और ये 18 मिनट में 72 लीटर अपना भर देगा। उम्मीद करता हूँ सभी को क्वेश्चन अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, पाइप ए एक टंकी को 9 घंटे में भरता है। दोस्तों एक पाइप ए है, ये एक घंटे टंकी को 9 घंटे में भरता है। टंकी की तली में छेद होने के कारण इसे भरने में 10 घंटे लगते हैं। देखिए दोस्तों, टंकी की तली में एक छेद है, ठीक है, वो छेद क्या करता है, टंकी को खाली करता है। तो हम उसे क्या कर लेते हैं, बी पाइप मान लेते हैं। वो उसके होने से क्या होता है दोस्तों, 10 घंटे लगते हैं टंकी को भरने में। तो इसका मतलब ये हमारा पाइप ए भी चालू रहेगा और जो टंकी की नली में छेद है हम उसे बी मान लेते हैं और ये भी चालू रहेगा दोस्तों, ए भरेगा और जो बी है टंकी की नली में छेद वो नीचे से खाली करेगा। तो क्या होगा, 10 घंटे लगेंगे टंकी को भरने में। कितने घंटे लगेंगे दोस्तों, 10 घंटे लगेंगे भरने में। अगर हमारा छेद नहीं होगा तो ए अकेला 9 घंटे में भरेगा। छेद होने के कारण क्या होता है, 10 घंटे लगते हैं। तो ए और बी दोनों मिलकर क्या होता है, 10 घंटे लगते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोनों का आप एलसीएम ले लेंगे, कितना आ जाएगा, 90 आ जाएगा। 9 से काटो 10 बार में, 10 से काटेंगे 9 बार में। इतनी बात दोस्तों क्लियर है। अब यहाँ पर एक चीज़ अच्छे तरीके से समझ लीजिए, ए को कितना समय लगता है 10 लीटर भरने में, 1 घंटा। 1 घंटे में कितना भरता है, 10। ए आपका दोस्तों 1 घंटे में 10 भरता है। बी दोस्तों कितना भरेगा, बी दोस्तों 9 भर रहा है आपका। ए और बी दोनों मिला के 9 है। ए और बी दोनों का मिला के दोस्तों कितना है, 9। ए का अकेले का 10 है और ए और बी दोनों का मिला के 9 है। जब 9 है तो क्या होगा, 10 में से एक माइनस होगा तभी तो 9 आएगा। तो बी का कितना है दोस्तों, माइनस वन है। इतनी बात दोस्तों समझ में आई। तो कह रहा है आपसे कि बताएं छेद होने के कारण टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी। तो दोस्तों टंकी आपकी कितने लीटर की है, 90 लीटर की है। कितना माइनस का है, माइनस का 1 है। इसका मतलब क्या, माइनस का 1 का एक घंटे में कितना लीटर खाली कर रहा है, 1 लीटर। एक घंटे में कितना खाली कर रहा है, 1 लीटर। तो 90 लीटर की टंकी में कितना खाली करेगा दोस्तों, 90 घंटे में खाली करेगा। तो सी ऑप्शन हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। उम्मीद करता हूं सभी को अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक नल से एक बूंद प्रति सेकंड की दर से गिरती है, 600 बूंदें मिलकर 100 एमएल बनाती हैं, 300 दिन में कितने लीटर पानी बेकार गया? क्वेश्चन दोस्तों बहुत अच्छा यहाँ पर पूछा गया है और इस क्वेश्चन की मैं बात करूं बिल्कुल अलग पैटर्न पर है, ठीक है। अभी तक शायद आपने ऐसा क्वेश्चन ना देखा हो, लेकिन क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रुप डी के एग्जाम में सभी प्रश्न भर भर के आते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आप यहाँ पर देखिए प्रति सेकंड की बात कर रहा है, तो यहाँ पर कितने दिन दिए गए हैं आपको? 300 दिन दिए गए हैं। क्लियर है? कितने दिन दिए गए हैं? 300 दिन दिए गए हैं। इसे जब आप सेकंड में कन्वर्ट करेंगे, देखिए दोस्तों एक दिन में कितने घंटे होते हैं? 24 घंटे होते हैं। यहाँ पर मैं बात करूं एक दिन में कितने घंटे होते हैं? 24 घंटे, तो 300 गुणे 24 हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर हम इसे क्या करेंगे, मिनट में बनाने के लिए 60 से मल्टीप्लाई करेंगे, फिर सेकंड में बनाने के लिए क्या करेंगे, 60 से मल्टीप्लाई करेंगे। क्लियर है? 300 दिन की बात है, 300 लिख लिया। पहले उसे 300 को दिन में कन्वर्ट करो, दिन के बाद मिनट में करो, मिनट के बाद क्या करेंगे, सेकंड में करेंगे, क्योंकि यहाँ सेकंड में दे रखा है। सेकंड में कर लिया, यहाँ तो किसी को कोई डाउट नहीं। यहाँ क्या कह रहा है, 600 बूंदें मिलकर, कितनी बूंदें दोस्तों, 600 बूंदें मिलकर कितना बनाती हैं, 100 एम एल बनाती हैं। तो यहाँ पर 600 गुणे 100 कर दीजिए, बस दोस्तों आपका आंसर आ गया। देखिए यहाँ मैं कटा दूँ, 300 से 600 दो बार में कट जाएगा, ठीक है। दो से कटा दूंगा 24 को, ये 12 बार में कट जाएगा, और दो जीरो से यहाँ पर आपके दो जीरो ये कट जाएंगे। 6 का मल्टीप्लाई 6 से करूंगा 36 हो जाएगा, और 12 का 36 का मल्टीप्लाई कर दो, 12 छिंग कितना हो जाएगा 72, 72 का 2 कैरी का 7, बारह तीन छत्तीस, छत्तीस में कैरी का 7 जोड़ देंगे कितना हो जाएगा 43, तो 432 आ जाएगा आपके क्वेश्चन का सही आंसर। आपसे पूछ रहा था 300 दिन में कितने लीटर पानी बेकार गया, 432 लीटर पानी बेकार गया। यही हो जाएगा आपके क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर। मैं उम्मीद करता हूं सभी को क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक समान क्षमता के 9 नल एक पानी की टंकी को 20 मिनट में भरते हैं। दोस्तों देखिए, समान क्षमता के 9 नल एक पानी की टंकी को 20 मिनट में भरते हैं। क्लियर है? बराबर। एकमात्र क्षमता के कितने नल, एकमात्र क्षमता के दोस्तों कितने नल पानी की टंकी को 15 मिनट में भरेंगे? कितने नल नहीं पता, एक्स मान लेते हैं। कितने मिनट में भरेंगे दोस्तों? 15 मिनट में भरेंगे, ठीक है। अब इसी को कटा लीजिए, आंसर आ जाएगा। 5 से कटा लो, 5 चौके 20, 5 त्रिक का 15, 3 से कटा लो, 3 त्रिक का 9, 3 चौके कितना हो जाएगा 12, एक्स का मान कितना आ गया 12। तो आपसे पूछा था एकमात्र क्षमता के कितने नल, 12 नल हो जाएगा आपके सही आंसर।
बारह नल। तो पानी की टंकी को पंद्रह मिनट में भरेंगे कितने नल? बारह नल। यही हो जाएगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का सही आंसर। तो मैं उम्मीद करता हूं दोस्तों सभी को क्वेश्चन बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।